तो दोस्तों आज के video में हम आपको बताएंगे kurta collar cutting. तो आप इस video को देखकर किसी भी size का collar बहुत ही आसानी से कटिंग कर पाएंगे। तो प्लीज़ video को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपने video कट करके देखा तो आपको video समझ नहीं आएगा। तो कुछ इस तरह से हमारा collar रहेगा।
तो kurta collar cutting करने के लिए हमने पेस्टिंग ले लेनी है और पेस्टिंग को इस तरीके से फोल्ड करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये देखें, तो ये बंद वाली साइड हो गई और ये खुली वाली साइड हो गई। तो देखिए, आपको कटिंग करने से पहले एक चीज़ और ध्यान रखनी है, जो पेस्टिंग में शाइनिंग वाली साइड होती है, जो चिपकने वाली साइड होती है, वो साइड अंदर रखते हुए इस तरीके से फोल्ड करेंगे। हमने यहाँ से एक निशान लगाना है डेढ़ इंच, वन एंड हाफ इंच, इस तरीके से हमने मार्क कर देना है। उसके बाद हमने इस मार्क को स्ट्रेट कर लेना है, यानी सीधा करेंगे। तो अब आते हैं मेन पॉइंट पर, हमने collar कितना रखना है। तो देखिए, collar cutting करने से पहले हमको मेजरमेंट करना होता है, गले का नाप लेना होता है, यानी गर्दन का नाप लेना होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जब बहुत सारे बिगिनर्स गले का नाप लेते हैं, जब गर्दन का नाप ले लेते हैं, तो वहाँ पर उनका डाउट रहता है कि कितनी गर्दन होने पर कितना collar रखें। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे collar का नाप लेने का सही तरीका क्या है और कितनी गर्दन होने पर कितना collar रखें। तो आइए मेजरमेंट करना सीख लेते हैं। तो देखिए, हमने ये वाला collar cutting करना है, तो इसके लिए हमने गले का नाप कैसे लेना है, जो हम गर्दन का नाप लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर बिगिनर्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कितना गला होने पर कितना collar रखें और नाप लेने का सही तरीका क्या है। तो देखिए, हमने इस तरीके से गले का नाप लेना है। उसके बाद मैं आपको बैक साइड से भी दिखाना चाहूँगा। ये देखें, इस तरीके से यहाँ पर इंची टेप होना चाहिए, थोड़ा सा ऊपर के लिए। ये देखें, बिल्कुल नीचे को इंची टेप नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखें, यहाँ पर इस गले की गोलाई आ रही है तेरह इंच। तो आपके गले की गोलाई कुछ भी हो सकती है। तो आपने यहाँ पर फिट में collar नाप लेना है, जितना भी आपका गला है आपको नोट कर लेना है। फिर उस पर आपको दो इंच और ऐड कर देना है, यानी दो इंच जोड़ना है। तो जैसे कि यहाँ पर इस गले की गोलाई आ रही है तेरह इंच, तो हमने यहाँ पर क्या करना है, दो इंच और जोड़ देना है, तो हो गया पंद्रह इंच। तो हमने इसका collar पंद्रह इंच में कट करना है। अब जैसे कि आपके गले की गोलाई आ रही है सोलह इंच, तो आपको अठारह इंच में collar cutting करना है। तो आपका गला जितना भी है उसके हिसाब से आपको दो इंच बढ़ाकर रखना है, क्योंकि हम दो इंच इसलिए बढ़ाकर रखते हैं, जब हम इस collar को इस तरीके से फिट करते हैं, यानी कि हम जिसका बटन लगाते हैं तो इस तरीके से collar ऊपर चढ़ जाता है, तो इसलिए हमने यहाँ पर दो इंच बढ़ाकर रखना होता है। ठीक है, तो आइए अब कटिंग पर चलते हैं।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने नीचे से ऊपर के लिए डेढ़ इंच का निशान लगा दिया है।
तो अब हम जानते हैं collar की कटिंग किस तरीके से करना है। तो जैसे कि मान लीजिए हमने सोलह इंच collar cutting करना है, तो हमने क्या करना है, सोलह का हाफ करना है। तो सोलह का हाफ आधा होता है आठ इंच। तो यहाँ पर हमने आठ इंच का एक निशान लगा देना है। ये देखें, तो आपका जितना भी collar है आप उसका हाफ कर लेंगे, यानी आधा कर लेंगे। तो जैसे कि मैं सोलह इंच collar cutting कर रहा हूँ, तो मैंने सोलह का हाफ कर दिया आठ इंच। उसको देखिए, ये निशान लगाने के बाद हमने क्या करना है, इसका हाफ कर लेना है। तो आपने यहाँ से यहाँ तक जितना भी निशान लगाया है उसका आधा कर लेंगे। तो देखिए, हमने इंची टेप को ऐसे ही रखा रहने देना है और उसके बाद हमने इंची टेप को इस तरीके से लेकर आना है। ये देखें, और उसके बाद हमने यहाँ पर एक हाफ निशान लगाना है नीचे।
उसके बाद हमने इस तरीके से पेस्टिंग को घुमाना है और यहाँ से हमने एक राउंड शेप बनाना है। हमने ये जो निशान लगाया है, इस निशान से थोड़ी आगे को आने के बाद इस तरीके से हमने मार्क करना है। ये देखें, यहाँ पर लाकर मिला देना है, ये देखें। उसके बाद हमने इस निशान को थोड़ा तिरछा करना है आगे के लिए, ये देखें इस तरीके से करीब पौन इंच तिरछा करेंगे आगे के लिए, इस तरीके से। फिर हमने एक निशान लगाना है यहाँ से डेढ़ इंच का, ये देखें। आप चाहें तो ये निशान सवा इंच का भी लगा सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ भी डेढ़ इंच का निशान लगाना है। फिर उसके बाद हमने यहाँ भी डेढ़ इंच का निशान लगाना है। इस तरीके से यहाँ पर लाकर मिला देंगे। तो देखें, मैं इस collar की चौड़ाई रख रहा हूँ डेढ़ इंच। आप चाहें तो सवा इंच भी इसकी चौड़ाई रख सकते हैं। तो इस collar को कट करने के बाद हम आपको ये भी बताएंगे यहाँ से राउंड शेप कैसे बनाते हैं। तो यहाँ से हम इस collar को कट कर लेते हैं और इस collar की कटिंग करने के बाद हम आपको ये बताएंगे आप इसी एक collar से किसी और size के collar कैसे कटिंग करें, वो भी बिना मेजरमेंट किए। वहाँ पर आपको कोई भी नापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो जैसे कि मैंने ये सोलह इंच collar कट किया है, तो आप इसी collar से पंद्रह इंच, चौदह इंच collar cutting कर सकते हैं और आप इसी collar से सत्रह, अठारह, उन्नीस इंच collar भी कट कर सकते हैं। तो पहले हम इस collar को कट कर लेते हैं।
तो दोस्तों, मैं हूं अकील खान और आप देख रहे हैं AkeeL fashion designer. अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम ऐसे ही अच्छे अच्छे video आपके लिए लाते रहते हैं।
तो अगर आप ये वाली साइड राउंड में गोलाई में रखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, तो देखिए इस तरीके से हम डबल करके रखेंगे। फिर से देखिए मैं आपको निशान लगा कर दिखाता हूँ, पर ये निशान हम लगाते नहीं हैं, पर आपको समझाने के लिए निशान लगा रहे हैं। ये देखें दोस्तों, अब हम फिर से collar ओपन करेंगे। ये देखें इस तरीके से कितना फिनिशिंग के साथ में हमारा collar कट कर रेडी हो गया है। तो अब देखिए हमने जैसे कि ये सोलह इंच collar कट किया था, तो इसको हम एक बार नाप कर देख लेते हैं सोलह इंच आ भी रहा है या नहीं आ रहा है। तो हमने इस तरीके से यहाँ से इंची टेप रखना है और यहाँ से इस तरीके से हम नाप कर देखेंगे। तो ये देखें, तो ये फिक्स सोलह इंच आ रहा है। तो अब जैसे कि मान लीजिए सोलह इंच से एक या दो सूत बढ़ रहा है, तो आप क्या करेंगे, इस तरीके से डबल करेंगे, यहाँ से इस तरीके से और यहाँ से इस तरीके से यहाँ से कट कर देंगे। तो देखिए आपका collar बिल्कुल परफेक्ट सही मेजरमेंट के साथ में आएगा। ये देखें,
तो जब हम कुर्ते की फुल सिलाई कर देते हैं, हमारा कुर्ता फुल स्टिच हो जाता है, तो हमारा collar कुछ इस तरह से दिखता है, जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखें, तो देख सकते हैं स्टिच होने के बाद हमारा collar कुछ इस तरह से दिखाई देगा। मैं आपको पास से दिखाना चाहूँगा, ये देखें।
तो देखें ये हमारा सोलह इंच collar कट हो गया। तो अब हम चाहें इसी सोलह इंच collar से किसी भी size का collar कट कर सकते हैं और ज़्यादा मार्किंग भी करना नहीं पड़ेगी, सिर्फ एक बार एक मार्क लगाएंगे नापने के लिए। बाकी आप देख सकते हैं इसी सोलह इंच वाले collar से हम किस तरीके से अलग-अलग size के collar cutting करेंगे।
ये देखें, मान लीजिए हमारी पेस्टिंग है, हमने इसको इस तरीके से डबल करके रख दिया है। तो मान लीजिए हमको 16 इंच collar cutting करना है तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से रखेंगे। ये देखें, आपको यहाँ से देखना है, बिल्कुल ये चीज़ जो है यहाँ से बिल्कुल बराबर रहनी चाहिए, आगे पीछे नहीं होनी चाहिए। अगर ये ज़रा सी भी आगे पीछे हो गई तो समझ लीजिए आपका collar ख़राब हो जाएगा। तो जैसे कि मान लीजिए हमको सिर्फ 16 इंच collar cutting करना है तो हम यहाँ से बिल्कुल बराबर रखेंगे और इस तरीके से मार्किंग करेंगे। ये देखें, अभी मैं आपको आगे बताऊंगा 16 इंच से अगर कम है तो कैसे कटिंग करें और अगर 16 इंच से ज़्यादा है तो कैसे कटिंग करेंगे। इसको हमने कट कर देना है यहाँ से।
दोस्तों अगर आपको video अच्छा लगे तो प्लीज़ video को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना।
तो अब जैसे कि यहाँ पर आप गुलाई नहीं रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कट करेंगे और यहाँ से इस तरीके से कट कर देंगे। और अगर आप गोलाई रखना चाहते हैं तो आप इस तरीके से यहाँ से इसी निशान के ऊपर कट कर देंगे। ये देखें, तो अब आप देख सकते हैं हमने 16 इंच वाले collar से 16 इंच collar cutting कर दिया। तो इस पर आपने देखा ही होगा हमने कोई ज़्यादा मार्किंग नहीं की और ज़्यादा नापने की ज़रूरत भी नहीं है। उसके बाद अब सवाल आता है अगर 16 इंच से कम है तो कैसे कटिंग करें। अब जैसे कि मान लीजिए हमारा collar है 13 इंच या 14 इंच, तो हमने कैसे कटिंग करना है। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने 14 इंच collar cutting करना है तो हमने क्या करना है, 14 का हाफ निशान लगा देना है 7 इंच का। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक 7 का लगा देना है। आपका जितना भी collar है यहाँ पर आपको उसका हाफ यानी आधा निशान लगा देना है। इस तरीके से हम सीधा करेंगे। अगर आपका 13 इंच collar है तो आप यहाँ से यहाँ तक साढ़े छः इंच का निशान लगाएंगे। तो जैसे कि मैं 14 इंच collar cutting कर रहा हूँ तो मैंने 7 इंच का निशान लगाया है। तो देखिए अब हमने क्या करना है, तो देखिए हमने इस pattern को इस तरीके से रखना है। तो हमने यहाँ से इस तरीके से बराबर रखना है जैसा कि देख सकते हैं, और यहाँ से सीधा होना चाहिए, आड़ा तिरछा ना हो। इस तरीके से देख सकते हैं आप। तो देखिए अब मैं चाहूँ तो यहाँ से बराबर रख सकता हूँ, पर मैं आपको इस तरीके से थोड़ा ऊपर करके दिखाऊंगा। ये देखें इस तरीके से ये हो गया 14 इंच collar. अब जैसे कि यहाँ पर आप राउंड शेप रखना चाहते हैं तो आप इसी मार्क के ऊपर कटिंग कर देंगे। अगर आप यहाँ पर राउंड नहीं रखना चाहते हैं तो आप यहाँ थोड़ा तिरछा करेंगे, जैसा कि मैंने आपको पहले वाले collar में बताया था। तो हम इस तरीके से इस मार्क के ऊपर कट करते हैं। देखें पहला वाला collar 16 इंच, दूसरा वाला 14 इंच। अब जैसे कि मान लीजिए हमने 16 इंच से ज़्यादा collar cutting करना है, मान लीजिए हमको 18 इंच collar cutting करना है और वो भी इसी collar से, तो कैसे कटिंग करेंगे। तो देखिए हमने 18 इंच collar cutting करने के लिए यहाँ पर निशान लगाना है 9 इंच यानी 9 इंच, क्योंकि हमारा जितना भी collar होता है उसका हम हाफ निशान लगाते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और समझा देता हूँ, अगर आपका collar बड़ा है जैसे 16, 17 या 18 इंच collar है तो आप collar का हाफ कीजिए और उसके बाद दो सूत और कम कर दीजिए। तो जैसे कि हमने 18 इंच collar cutting करना है तो 18 का हाफ होता है 9 यानी 9 इंच, उसके बाद हमने पौने नौ का निशान लगाना है यानी दो सूत कम कर देना है, क्योंकि जब हम राउंड शेप गोलाई बनाते हैं तो हमारे collar की लंबाई बढ़ जाती है। अगर आप हाफ रखना चाहते हैं, बिल्कुल आधा रखना चाहते हैं, तो आप बाद में दो सूत कम कर दीजिए। जैसे कि यहाँ से इस तरीके से आप कट कर देंगे तो आपका collar बिल्कुल फिट आ जाएगा। तो देखिए हमने किस तरीके से कटिंग करना है, इस निशान के बिल्कुल बराबर से रखेंगे यहाँ से और यहाँ से चेक कर लेंगे, आड़ा तिरछा नहीं होना चाहिए। अब हमने क्या करना है, यहाँ से निशान लगाना है इस तरीके से।
ये देखें, उसके बाद हमने एक निशान यहाँ लगाना है इस तरीके से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने कितनी फिनिशिंग के साथ में collar कट किए हैं। तो आप मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching video.